हाय गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope अच्छे होंगे। और आज के इस वीडियो में देखेंगे bcom first semester का पेपर है, जिसे computer application के नाम से जाना जाता है। ये पेपर का नाम हो जाएगा computer application. 2022 में आने वाले क्वेश्चन की बात करूंगा। आप इन क्वेश्चन लगभग 18 से 19 क्वेश्चन या फिर 20 क्वेश्चन होंगे जिन्हें आप याद करके 85% ला सकते हैं। सभी छात्रों से कहना चाहूंगा कि Paper Hacker यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लो और दो दिन पहले मैं आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दूंगा जो आपके केवल 10 क्वेश्चन दूंगा जो आपके पेपर में टोटल छपता होगा, मतलब जो आ रहा है वही दूंगा, मोस्ट इंपोर्टेंट, उससे बाहर कुछ भी नहीं आएगा। 10 क्वेश्चन याद करके आप 85% भी ला सकते हैं, मतलब 85 की बात नहीं करूंगा, लगभग 70% प्लस लेके आओगे वहां से, 70% प्लस। यदि आप दो दिन जो मैं आपको 10 क्वेश्चन दूंगा वहीं से 70% प्लस जाएगा। तो सभी चैनल यदि आप 85% 90% लाना चाहते हैं तो टोटल याद कर लीजिए, 70% लाना चाहते हैं तो दो दिन पहले या फिर एक दिन पहले मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा वही क्वेश्चन जो एग्जाम में आ रहे हैं। बस एक रात आपको मिलेगी, रट लेना उनको अच्छी तरीके से, बाकी कुछ नहीं करना है। और आप लेकिन वो क्वेश्चन जो होंगे वो इन्हीं क्वेश्चन के अंदर से ही होंगे, इसलिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूँ, आप अच्छी तरीके से पढ़ लें। मैं आपसे वादा करता हूं कि आपको फेल नहीं होने दूंगा, चाहे कुछ भी हो जाए। बस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, दोस्तों को शेयर कर देना है। पहला क्वेश्चन होता है कंप्यूटर क्या होता है, उसके महत्व बताओ, उनकी सीमाएं बताओ, विशेषता बता दो कंप्यूटर की, तुम कंप्यूटर के प्रकार भी बता दो साथ में, और साथ ही साथ क्या बताओगे, घटक बता दोगे, घटक क्या होते हैं, भाषा कौन कौन सी होती है कंप्यूटर की, ये भी बता दोगे। अभी देखो सीपीयू तो आपने जानते हो, सीपीयू जानते हो यार, सीपीयू तो होता है कंप्यूटर जिससे चलता है, मॉनिटर अलग टीवी टाइप की होगी, सीपीयू जिसमें मशीन लगी होती है वो सीपीयू कहलाता है। सीपीयू का वर्णन और मेमोरी क्या होती है ये आप याद करेंगे, ठीक है। व्यवसाय देखो एक होता है व्यवसाय में कंप्यूटर का अनुप्रयोग कैसे होता है, तो व्यवसाय में कंप्यूटर का अनुप्रयोग ये आप देखेंगे, इसके बारे में पढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, हार्डवेयर क्या होता है, हार्डवेयर के प्रकार बताओ, सॉफ्टवेयर क्या होता है उसके बारे में बताओ, सॉफ्टवेयर के बारे में लिखो, हार्डवेयर क्या होता है वो बताओ, ठीक है। और डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम जानते हो, जिसे कहते हैं डीओएस, डीओएस को क्या कहते हैं, डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम के कार्य क्या होता है, ये अच्छी तरीके से पढ़ लेना। और विंडो तो जानते हो, विंडो 10, विंडो 10, विंडो 8, विंडो 7, ठीक है, उन पर निबंध लिखना है, विंडो होती क्या है ये निबंध लिखना है, एक एसे लिखना है। उसके बाद में संख्या प्रणाली क्या होती है, नंबर, ठीक है, संख्या प्रणाली की बात की जा रही है, उनके टाइप कितने होते हैं, संख्या प्रणाली के प्रकार कितने होते हैं। बाइनरी संख्या मोस्ट इंपोर्टेंट है, बाइनरी संख्या किसे कहते हैं short में पूछेगा। एक पूछता है डीबीएमएस, डीबीएमएस को बोलते हैं डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम, ठीक है, डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम क्या है, उद्देश्य क्या है, कार्य क्या है, लाभ और दोषों के बारे में आपको बता देना है। उसके बाद में आता है डाटा संसाधन। डाटा संसाधन क्या होता है, डाटा प्रोसेसिंग जिसे कहते हैं।
ठीक है, प्रो प्रोसेस, हाँ सॉरी प्रोसेसिंग बोलते हैं। डाटा प्रोसेसिंग क्या है, डाटा देखिए संसाधन को डाटा प्रोसेसिंग बोलते हैं, ये क्या होती है इसके बारे में आपको लिख लेना है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। एमएस वर्ड का यूज तो करते होंगे जिसपे हम टाइपिंग वगैरह करते हैं। एमएस वर्ड में डॉक्यूमेंट बनाने व प्रिंट करने की विधि और उनकी विशेषता और कार्यों के बारे में लिखना है, तो वही आप एक बार पढ़ लेंगे, सब कुछ याद हो जाएगा। कंप्यूटर नेटवर्क क्या होता है, इनके प्रकार कितने होते हैं, लाभ बताओ, ये कंप्यूटर से रिलेटेड सारे क्वेश्चन पूछेगा आपसे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछता है कंप्यूटर के आगत और निर्गत उपकरण क्या होते हैं, आने वाले और जाने वाले जो उपकरण होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं वो आपको देखना है। इनपुट यूनिट और आउटपुट यूनिट क्या होती है, इनपुट और आउटपुट के बारे में आपको याद कर लेना है। कंप्यूटर का जो विकास चरण कैसे कैसे हुआ है, कौन कौन सा विकास, मतलब विकास चरण मतलब पहले कौन सा कंप्यूटर आया, उसके बाद दूसरा कौन सा आया, तीसरा कौन सा, पांचवा कौन सा आया था, इस प्रकार जितने भी कंप्यूटर बने थे उनके विकास चरण के बारे में पूरा याद होना चाहिए। कंप्यूटर की मूलभूत सिद्धांत क्या है, कंप्यूटर का मूलभूत सिद्धांत को याद कर लेना। और वायरस संकरण क्या होते हैं, मतलब कि कंप्यूटर के अंदर वायरस आ जाता है उसका क्या है वो आपको देख लेना। ग्रीक कोड का उदाहरण आपको बताना है, ग्रीक कोड क्या होता है। डाटा एंड इंफॉर्मेशन में अंतर बताना है, डाटा और इंफॉर्मेशन में क्या अंतर होता है, दोनों में अंतर याद कर लेना। और यहाँ बोला गया, नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया शब्द संसाधन जिसे वर्ड प्रोसेसिंग कहते हैं क्या है, इसके कारण बताओ। शब्द संसाधन क्या है आपको बताना है, ठीक है। उसके बाद में है L A N, L A N जिसे कहते हैं local area network, local area network में गुण दोष बताना है, लोकल एरिया के जो नेटवर्क होता है उनके गुण दोष आपको बताना है। लास्ट क्वेश्चन मैं आपको बताऊंगा जिसका नाम है क्या, जिसका नाम है W A N, W A N के गुण दोष, जिसे कहते हैं विड एरिया नेटवर्क के गुण दोष आपको बताना है, लोकल एरिया नेटवर्क और विड एरिया नेटवर्क, ठीक है। इन दोनों में अंतर पूछ लेता है, एल ए एन और डब्ल्यू ए एन में अंतर बताओ, तो आप अच्छी तरीके से बता देंगे जब आपने पढ़ा होगा। तो आज की वीडियो कैसी लगी आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। मैं आपसे आशा करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर करेंगे। मैं आपसे वादा करता हूं यहाँ से बाहर कुछ नहीं जाएगा। आप Paper Hacker यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और दोस्तों को शेयर कर दीजिए। कोई भी इशू बनता है तो कॉमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं और हमेशा आपके साथ रहेंगे हम लोग, चाहे कुछ भी हो जाए। मैं आपको फेल नहीं होने दूंगा। दो दिन पहले आपको पेपर दूंगा और जो भी एग्जाम में आ रहा है सारे क्वेश्चन, बस Paper Hacker को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर देना और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर कर देना। Thank you for watching.